नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का ये वीडियो आप सबके लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि बी ए फ़र्स्ट ईयर के सेकेंड सेमेस्टर में आपका जो सब्जेक्ट है एजुकेशन यानी शिक्षा शास्त्र, उसके अंदर कौन कौन से क्वेश्चन आ सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यानी तीनों तरह के प्रश्न देखेंगे जो हमारे पेपर में आते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम अति लघु उत्तरीय प्रश्न को देखेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम लोग अति लघु उत्तरीय प्रश्न को जानते हैं जो आपके एजुकेशन यानी शिक्षा शास्त्र में आ सकता है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको मैं बता दूं कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न जो आपसे पेपर में पूछे जाते हैं उसका उत्तर आपको पचास शब्दों में लिखना होता है। तो इसके अंदर जो आपका पहला प्रश्न है ये है कि वैदिक काल की शिक्षा संस्थाओं के नाम लिखिए, यानी वैदिक काल में जो भी शिक्षा थी उनके जो भी संस्थान थे उसके बारे में आपको लिखना है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है आपका बौद्धकालीन शिक्षा के दोष बताइए, यानी बौद्धकालीन जो शिक्षा थी उसके क्या दोष थे। तीसरा क्वेश्चन है आपका मुस्लिम काल में शैक्षिक संस्थाओं के प्रकार बताइए, यानी मुस्लिम काल में जो भी शैक्षिक संस्था थी यानी शिक्षा का जो संस्था होती थी उसके प्रकार बताना है कितने प्रकार की हुआ करती थी। उसके बाद चौथा क्वेश्चन है 1813 का आज्ञा पत्र लिखिए। दोस्तों आपको पता होगा कि 1813 के अंदर दो आज्ञा पत्र आए थे, उसमें से आपको 1813 का आज्ञा पत्र लिखना है। पांचवा क्वेश्चन है मैकाले का विवरण पत्र के बारे में बताइए, यानी मैकाले का जो विवरण पत्र था उसके बारे में आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है छठा क्वेश्चन, गोखले का बिल अथवा विधेयक 1911 के बारे में बताइए, यानी 1911 के अंदर जो गोखले का बिल था गोपाल कृष्ण गोखले का, उनके बारे में आपको बताना है। सातवां क्वेश्चन है वर्धा योजना की रूपरेखा बताइए, यानी वर्धा योजना का जो रूपरेखा था उसके बारे में आपको बताना है। आठवां क्वेश्चन है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार का उल्लेख कीजिए, यानी जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है और आधुनिक यानी 2020 उसके बारे में आपको उसके अनुसार का उसका उल्लेख करना है। उसके बाद नौवां क्वेश्चन है प्राथमिक शिक्षा का अर्थ लिखिए, यानी प्राथमिक शिक्षा का क्या अर्थ है उसके बारे में आपको बताना है। और लास्ट क्वेश्चन है आपका उच्च शिक्षा के उद्देश्य बताइए, यानी उच्च शिक्षा के क्या उद्देश्य होने चाहिए और क्या होते हैं। तो ये आपके दस क्वेश्चन थे जो आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न से संबंधित थे। अब हम जानते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न के बारे में। तो ध्यान से देखिए आपका जो लघु उत्तरीय प्रश्न का पहला क्वेश्चन है विद्यालय का अर्थ एवं परिभाषाएं बताइए, यानी विद्यालय का क्या अर्थ होता है उसकी परिभाषा आपको बताना है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन है आपका उच्च शिक्षा की समस्याएं एवं उनका निराकरण पर प्रकाश डालिए। तीसरा क्वेश्चन है आपका माध्यमिक शिक्षा का उद्देश्य बताइए। और चौथा क्वेश्चन है राष्ट्रीय ज्ञान आयोग के विचारपूर्ण विषय और उद्देश्य बताइए। उसके बाद दोस्तों अगला आपका क्वेश्चन है पांचवा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। पांचवा क्वेश्चन है आपका शिक्षा कोठरी आयोग का मूल्यांकन कीजिए। छठवां क्वेश्चन है सार्जेंट योजना क्या है इसके उद्देश्य बताइए।
उसके बाद सातवां क्वेश्चन है, सैडलर आयोग के गुण एवं दोष बताइए, यानी सैडलर आयोग जो था उसके क्या दोष थे और क्या गुण थे उसके बारे में आपको बताना है। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आपका, हंटर आयोग का मूल्यांकन कीजिए, यानी हंटर आयोग जो था उसका आपको मूल्यांकन करना है। तो ये आठ क्वेश्चन थे जो आपके लघु उत्तरीय प्रश्न से थे, जिसका उत्तर आपको दो सौ शब्दों में लिखना होता है। अब हम लोग जानेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो आपका लास्ट है, जिसका उत्तर आपको 500 शब्दों में लिखना होता है। तो इसके अंदर जो आपका पहला क्वेश्चन है वो ये है कि वैदिक कालीन शिक्षा के मुख्य उद्देश्य क्या थे, वे हमारे देश की वर्तमान शिक्षा के लिए कहाँ तक उपयोगी सिद्ध हो सकते हैं, यानी वैदिक कालीन जो शिक्षा था उसका मुख्य उद्देश्य क्या था और वर्तमान में वो जो शिक्षा था वो कहाँ तक उपयोगी सिद्ध हो सकता है उसके बारे में आपको लिखना है। दूसरा क्वेश्चन है आपका, मध्यकालीन भारत में शिक्षा की व्यवस्था का उल्लेख कीजिए। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन है, प्राथमिक शिक्षा में अपव्यय एवं अवरोधन के कारणों का वर्णन कीजिए, यानी जो प्राथमिक शिक्षा है उसमें अपव्यय एवं अवरोधन के कारण आपको बताना है। चौथा क्वेश्चन है आपका, राधा कृष्णन आयोग 1948 से लेकर उन्नीस सौ उनचास की प्रमुख संस्तुतियों का वर्णन कीजिए, यानी राधा कृष्ण आयोग जो था 1948 से लेकर उन्नीस सौ उनचास के बीच उसकी प्रमुख संस्तुतियों का वर्णन करना है। और लास्ट क्वेश्चन है आपका, आचार्य राममूर्ति समिति की रिपोर्ट की प्रमुख सिफारिशों पर प्रकाश डालिए, यानी आचार्य राममूर्ति जो थे उनकी समिति की जो रिपोर्ट थी उनकी क्या प्रमुख सिफारिशें थी उसके ऊपर आपको बताना है, प्रकाश डालना है। तो ये पांच क्वेश्चन हो गए जो आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न से पूछे जाएंगे, जिसका उत्तर आपको 500 शब्दों में लिखना होता है। तो ये मैं आपको बता दिया आपका लघु उत्तरीय प्रश्न से संबंधित जो आपके क्वेश्चन आते हैं, अति लघु उत्तरीय प्रश्न और लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो इन सभी प्रश्न को आप नोट कर लीजिए और आप अपने सीरीज से या किताब से मिला करके इसका उत्तर याद कर लीजिए ताकि आपको परीक्षा में कोई दिक्कत ना हो। और नेक्स्ट वीडियो आप किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहते हैं कमेंट करके जरूर बताइए, मैं उस सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाऊंगा। Thank you दोस्तों।